एक होता है दशांक, एक होता है शतांक और एक होता है सहस्तांक। एक होता है क्या? सहस्तांक। इन तीनों की चर्चा करते हैं। सहस्तांक ये क्या होता है, ये तीनों के तीनों होते क्या है, तो इन तीनों की अपन क्या करते हैं बेटा, चर्चा करते हैं, ये तीनों होते क्या है। ठीक है, आपके हमने एक एग्जाम में इनको हमने देखा था तो हमने सोचा इस पर भी चर्चा कर लेते हैं। ठीक है, आपके 2023 या 22 में आपका ये क्वेश्चन आया था इससे। ठीक है, दशांक, शतांक और सहस्तांक से। तो देखिएगा क्या होता है, ये दशांक क्या होता है, दशमलव के बाद का दशमलव, दशमलव के बाद का, दशमलव के बाद का पहला अंक, पहला अंक, पहला अंक क्या कहलाता है हमारा, सतांक, दशांक कहलाता है। जैसे मैंने लिख दिया जीरो पॉइंट पांच, तो पांच क्या है हमारे जी, दशांक है। ये क्या कहलाएगा हमारा, दशांक कहलाएगा। क्यों? क्योंकि दशमलव के बाद का पहला अंक क्या कहलाता है हमारा, दशांक कहलाता है। दूसरा याद रखना है क्या, शतांक क्या कहलाता है, दशमलव के बाद का, दशमलव के बाद का, दशमलव के बाद का दूसरा अंक, दूसरा अंक, दूसरा अंक क्या कहलाता है बेटा हमारा, क्या कहलाएगा हमारा, शतांक कहलाएगा। जैसे मैंने लिख दिया यहां पर, उदाहरण के रूप में लिख देता हूं मैं इधर, उदाहरण के रूप में मैंने लिख दिया यहां पर जीरो दशमलव पांच तीन, तो यहां पर जो तीन है ना, ये क्या कहलाएगा हमारा, शतांक। क्या कहलाएगा बेटा, शतांक कहलाएगा। क्या कहलाएगा बेटा हमारा, शतांक कहलाएगा। अब हम बात, बात करते हैं सहस्तांक की। तो दशमलव के, दशमलव के बाद का, दशमलव के बाद का, दशमलव के बाद का तीसरा अंक, दशमलव के बाद का तीसरा अंक, दशमलव के बाद का तीसरा अंक क्या कहलाता है हमारा, क्या कहलाएगा हमारा, सहस्तांक। जैसे उदाहरण के रूप में देखता हूं मैं, उदाहरण के रूप में देखता हूं जीरो दशमलव छह तीन दो, तो ये दो है ना, ये दो, ये कहलाएंगे क्या हमारे बेटा, सहस्तांक। क्या कहलाएगा हमारा, सहस्तांक। तो तीन चीजें याद रखना है क्या आपको, दशांक, दशमलव के बाद का पहला अंक दशांक, दशमलव के बाद का दो अंक कहलाएंगे शतांक, और दशमलव के बाद के तीन अंक कहलाएंगे क्या बेटा हमारे, सहस्तांक कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे हमारे, सहस्तांक कहलाएंगे। क्लियर है? ये हो गया क्या बेटा, दशांक, शतांक और सहस्तांक। अब मैं एक क्वेश्चन देता हूं, आप लोग मुझे आंसर दीजिएगा, लिखिएगा क्वेश्चन।
क्वेश्चन लिखिएगा आप, पहला क्वेश्चन ये रहा, लिखिएगा आप, पांच को पांच को पांच को शतांक में बदलिए, पांच को शतांक में बदलिए, पांच को शतांक में बदलिए, शतांक में बदलिए। जल्दी बताएं आंसर इसका क्या हो जाएगा, आंसर जल्दी बताएं इसमें क्या हो जाएगा। हमें किस में बदलना है बेटा, पांच को शतांक में बदलना है, और शतांक का मतलब होता है दशमलव के बाद का दूसरा अंक। हमें हमें दशमलव के बाद के दो अंक बाद आना है, तो हमें कितने का भाग लगाना पड़ेगा बेटा, सौ का। तो क्या हो जाएगा बेटा, जीरो पॉइंट जीरो पांच हो जाएगा। क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट जीरो पांच। अगर मैं कहूं इसको सहस्तांक में बदलिएगा, सहस्तांक में कैसे बदलेंगे, सहस्तांक में तो हमें कितने का भाग देना पड़ेगा, मुझे तो पांच में मुझे देना पड़ेगा बेटा कितने का, एक हजार का देना पड़ेगा। कितने का देना पड़ेगा, एक हजार का। तो जीरो पॉइंट जीरो जीरो पांच ये कहलाएगा हमारा क्या, सहस्तांक। अगर मैं कहूं इसको किस में बदलना है, दशांक में बदलिएगा, तो दशांक में बदलेंगे तो दशांक में बदलने के लिए क्या बात करनी पड़ेगी बेटा अपन को, पांच बटे क्या करना पड़ेगा, दस करना पड़ेगा, मतलब आंसर हो जाएगा जीरो पॉइंट पांच हो जाएगा। तो बात समझ में आई, सतांक, दशांक और सहस्तांक क्या कराएंगे।